जेहिन नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी स्वागत करता हैं आप सभी का अनुस्का अकेडमी देपर यूटूब चनल पे मैं आपके साथ ही वाजार लेकर हजिरों आप सभी के बीच में एक और इंपॉलमेशन वीडियो इस वीडियो में अपने बात करने वाले हैं आप सकती है आप आइडिया लगा नहीं सकते यह कटोप आगे जाके वहां पे जहां पे फरक पड़ना चाहिए एक चूली वहां पे फरक आतेगा लेकिन अभी आपके कितने मांक्स आ रहे हैं कितने वाले क्वालिफई होंगे इन चीजों पर तर्चा करेंगे ठीक है उपस्तित आप सब को पता है आड़ तारीक को यह एक्जाम हो चुका था और इसके अंदर 22 के कारण 29,568 विद्यार को ने परीक्षान नहीं दी तो इसके अंदर टोटल जो फोरम परीके थे सब की बात करता हूं सुबह 10-10 से लेके आपका पेपर में बेटना था पेपर के अंदर वी बेट जायर उसकी वीडियोग्रापी चेक करें तो उससे पता लग जाए ठीक है अब इसके अंदर में बात करूंगा टोटल फोरम की तो टोटल आपका 37,000 और 958 जो लगे वे थे उन फोरमों में से जो आपके परजेंट हुए थे only 8350 विद्यारती ही पेपर दिये हैं 29,568 जो आपके अप्सेंट रेगे पेपर ही निदी है और आपको पता है एक अजमेर पेपर हुआ है और एक इसके अंदर जेपूर पेपर हुआ है फो इसकी वजे से भी हो सकता है तो इसके अंदर अजबेर वाले सेंटर पे बात करूँ तो आपके टोटल 8884 विद्यारती वहां पे अलोट थे उन में से 1869 विद्यारती न पेपर दिया है, 7025 विद्यारती वहां से भी अपसेंट थे और जेपूर की बात करूँ तो यहां पे आपके 29004 विद्यार्थी टोटल अलोट दे उनमें से आपके 6400 इकराण में विद्यार्थी नों पेपर दिया है 22583 विद्यार्थी पेपर इनी दिया देख सबते वाँ और 22 के कारण एक वेसली नगर फाइस आगर छेतर में बारिश कारण सडकों पर जल बरावो ज़्यादा था और उसकी वज़े से प्रिक्षा के अंदर पर पहुंचने में भी प्रेशानी हुई विद्यार्थियों को और भूद ज़्यादा कम विद्यार्थी इसके अंदर आयते यह पेपर मातर 50 मार्ग्स का होता है शो क्यूसन आता है इसके अंदर जो पेपर नहीं दिया उनको बता दो और जो आगे एसिस्टेंट प्रोपेशल की शोच रहे है कि मैं भी तैयरी कर लूँ तो उसके लिए बता दू फर्स पेपर कैसा होता है तो इसके अंदर आपको दो गंटे को समय मिलता है और इसके अं तो इसके अंदर आपकी बुंगरली भी थी साइद तो यह तीन टाइप के पेपर जो आपके देखने को मिलते हैं और इसके अंदर मैं बात करूं तो आपका पासिंग मार्क्स जो आपकी मैंने कटोप चीज लिखी है कटोप क्या होनी चीए तो कटोप के उपर चर्चा करूंद मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो पेपर है इसके अलावार त्री स्टेप होता है इसके अंदर पेपर फास्ट पेपर शेकिंड पेपर थर्ब और चोता स्टेप जो रहता है उस स्टेप के अंदर आपका इंट्रिव आ जाता ठीक है यह जो रहता है इसके अंदर आपका पत्चास मार्क्स करेता है यह पिच्चेतर करेता है यह दो सब्जेक्ट करेता है यह सामानी ज्यान करेता है और यह टोटल यह आपका 200 का हो जाता है interview मुझे idea नहीं देखना पड़ेगा कितने mark से होता है लेकिन ये चीज़े आपके subject पर depend करती है आपके subject कितना मजबूत है और ये जो general knowledge आपकी किया कितनी अच्छी है उस पर depend करता है अब 50 जो है ये आपका minimum criteria इसके अंदर आप pass हो जाते हैं 40% ले आते हैं तो आप next paper के लिए eligible हो जाते है अन्याता not eligible हो जाते है ठीक है तब 100 question आए है 100 में से आपने card code के आपने 40 सही कर दिये तो या आप इसके अंदर eligible हो कोई दिकर नहीं next paper में आप बेढ़ सकते हो अब cut top जो आपकी decide होगी इन जगे से हो जाएगी क्योंकि यहां पर विद्यार्थी जो paper देने वाले थे वो कितने होगे देख सकते हो यहां पर paper देने वाले 8350 विद्यार्थी देंगे paper 8350 इन विद्यार्थी ने विद्यार्थी दिया जीके का इन मैंसे ही मैं कहता हूँ तो 60% विद्यारतियों के 40% से उपर आ सकते हैं 40% विद्यारतियों के 40% उपर नहीं आएंगे तो ऐसे मान के चलिए इन में से आप 60% निकालते हैं तो यूरेज मान के चलिए आप 5-6000 जो विद्यारतियों जाएंगे उन विद्यार्टियों को आगे जाके उस बर्दी के अंदर अलग-अलग सब्जेक्ट हों के अंदर डिवाइड होके और वहाँ पे पिपर देना है तो अब इस 6000 विद्यार्टियों मेंसे किसका सेलेक्शन होगा किसका नहीं होगा वो तो टाइम डिपेंड करेगा जिसका क्य जाके पड़ेगा अभी एक बार के लिए आपकी यह जो 40% minimum आपका passing marks होना चीए यह आपका होगा तो इसके अंदर आगया आप next paper में बेट पाऊंगे और अच्छे से आपका process होगा ठीक है तो उमीद करता हूँ आप सभी को इस paper के बारे में सारी जानकरी मिल गई होगी औ और अपने चर्चा की ओपस्तिती के बारे में assistant paper के बारे में कोई किसी का doubt है तो मुझे comment करके जरूर बताइए और किसी के पास कोई अच्छा knowledge भी हो तो वो भी share जरूर करिएगा हम मिलेंगे किसी नए assessment के साथ पतले जय हिंद जय बात